हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel में। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ जो ICAR का दो हज़ार सत्रह का पेपर था उसके क्वेश्चन है उनके बारे में बताना चाहूँगा। वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो वीडियो शुरू करते हैं। क्वेश्चन पहला है, अंगूर का वैज्ञानिक नाम है वाइटिस वेनिफेरा। कौन सी फसल में रेटरिंग की जाती है? गन्ना। तिहरे सुपर फास्फेट में फास्फोरस का प्रतिशत होता है अड़तालीस प्रतिशत। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कटक। मक्के का नर पुष्पक्रम क्या कहलाता है? वल्लर। सोयाबीन का वैज्ञानिक नाम है ग्लाइसिन मैक्स। भारतीय दाल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कानपुर। ऐसी मृदा जिसमें पंद्रह परसेंट से अधिक विनिमयशील सोडियम लवण हो वो कहलाती है क्षारीय मृदा। माल गोदाम में गेहूं के सुरक्षित भंडारण के लिए गेहूं में आर्द्रता अंश होना चाहिए दस से बारह परसेंट। भारत में कृषि कार्य से मीथेन उत्पन्न होने का मुख्य स्रोत है चावल के खेत। ओजोन परत की क्षीणता का परिणाम कहलाता है पृथ्वी तक पहुंचने वाली पराबैंगनी विकिरण। शर्करा का अच्छा स्रोत है केला व गन्ना। मृदा कण का आकार होता है मृत्तिका, गाद, बालू, रेत। कौन सी फसल प्रकृति से नॉन टिल्टिंग फसल है? धान। किस उर्वरक का प्रयोग पर्ण छिड़काव के लिए किया जाता है? यूरिया। पशुओं में मिल्क फीवर होने का क्या कारण है? कैल्शियम की कमी का आना। कोलेस्ट्रम क्या होता है? गाय के ब्याने के बाद थन का स्राव। केला का प्रवर्धन किसके द्वारा किया जाता है? अंतर्भूस्तारी तथा धनकंद द्वारा। पहली क्लोन डॉली किससे तैयार की गई? भेड़ से। प्याज में किसकी उपस्थिति के कारण बदबू आती है? गंधक। भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? वाराणसी। किसान दिवस मनाया जाता है तेईस दिसंबर को। सुनहरा चावल में प्रचुर मात्रा में कौन सा विटामिन पाया जाता है? Vitamin A. J J Mendel ने किस पर अध्ययन किया? मटर पर। किसका संग्रहण करने के लिए प्रकाश ट्रैपों का प्रयोग किया जाता है? सकारात्मक रूप से प्रकाश अनुवर्तन किट। स्व अनिश्चितता क्या है? स्वपरागण पर पराग अंकुरित नहीं होते। पशुओं के संतुलित राशन का आशय चारे की किस मात्रा से है? चौबीस घंटे में दिए जाने वाले सभी चारों का पोषक तत्व का अनुपात। पशुओं की विदेशी नस्ल में अधिकतम दूध किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? होल्स्टीन फ्रीजियन। टीडीएन का पूरा नाम होता है टोटल डाइजेस्टिबल न्यूट्रिएंट। कलिंग का अर्थ क्या होता है? अन उर्वर पशुओं को उर्वर पशुओं से दूर रखना। एलिलोपैथी का संबंध होता है एक फसल के हानिकारक प्रभाव दूसरी फसल पर पड़ना। नाइट्रोजन की कमी मुख्यतः किस पर होती है? पुराने पर्ण पर। लवण सहनशील फसल होती है चुकंदर। माइकोलॉजी में अध्ययन किया जाता है फफूंद का।
पर्ण कुंचन विषाणु किसके द्वारा संप्रेषित किया जाता है? श्वेत मक्खी द्वारा। पालक का परिवार होता है चीनोपोडिएसी। ललित और श्वेता किस्में होती हैं अमरूद की। फूलगोभी किसकी कमी के कारण भूरी पड़ जाती है? बोरॉन। जैव उर्वरक है एजोटोबैक्टर। फूलगोभी में विपटेल रोग होता है बोरान की कमी के कारण। गेहूं की किस्म है एच डी उनतीस सड़सठ।